नमस्कार, मैं हरिशंकर व्यास। सप्ताह की गपशप के दूसरे पार्ट में मैं दुनिया के हालातों के बुरे वक्त पर आपका ध्यान दिलाऊंगा। दुनिया में आज सभी ओर वे नेता है जिससे मानवता का राहु काल सा आया हुआ है। है न ये चौंकाने वाली बात? तो उस नाते पहली गपशप का शीर्षक है ट्रंप, पुतिन, शी और राजपक्षे जैसों से वैश्विक राहुकाल। मुझे लगता है पूरी दुनिया बुरे राहु काल में फंसी है। हर तरफ मूर्ख, अकड़ू और कट्टर नेताओं को सत्ता मिली हुई है या मिल रही है। न डेमोक्रेटिक देश अपवाद है और न तानाशाह देश। नौ बड़े अमीर देशों पर गौर करें। अमेरिका में राष्ट्रपति बाइडेन के आगे कट्टरपंथी गोरों के बल पर डोनाल्ड ट्रंप भारी चुनौती है। बाइडेन ने इसी गुरुवार को कहा है कि अमेरिकी लोकतंत्र मेगा फोर्सेस से खतरे में है। मतलब डोनाल्ड ट्रंप के सपोर्टरों का मेक अमेरिका ग्रेट अगेन का हल्ला अमेरिकी लोकतंत्र के लिए खतरा है। ये लोग देश को पीछे ले जाना चाहते हैं। सचमुच में डोनाल्ड ट्रंप ने रिपब्लिकन पार्टी पर कब्जा बनाकर उस पार्टी को उग्रवादी और सेमी फासिस्ट बना दिया है। ऐसा यूरोप में भी होता हुआ है। फ्रांस में मैक्रो वापस राष्ट्रपति बने, लेकिन संसद में कट्टर व एक्सट्रीम सांसदों का बोलबाला है। मेरा मानना है यूक्रेन पर रूसी हमले के बाद यूरोपीय संघ ने जिस एकजुटता से रूस के खिलाफ गोलबंदी की है, तो वह यूरोप में टकराव को स्थायी बनाना है। ब्रिटेन में लिज ट्रस प्रधानमंत्री बनी तो उनसे वैसी ही अनिश्चितता और परेशानी बनेगी जैसे जर्मनी में ओलाफ स्कोल्ज की कमान में है। स्कोल्ज उदार है, सोशल डेमोक्रेटिक है, लेकिन हड़बड़ाए हुए हैं। तभी सर्दियों में जर्मनी सर्वाधिक बुरी दशा में होगा। अमेरिका, ब्रिटेन, जर्मनी, फ्रांस के बाद इटली राजनीतिक अस्थिरताओं का मारा है, तो जापान और कनाडा में सब ठीक होते हुए भी दोनों देश अमेरिका और यूरोप की दशा से दबावों में है। इन सात के बाद आर्थिकी के नाते चीन और रूस पर गौर करें तो एक तरफ पुतिन का निरंकुश, कट्टर और अकड़ू मिजाज का राज है, वहीं चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग का रुख न केवल आत्मघाती है बल्कि पूरी दुनिया को पर दबाव बनवाता हुआ है। कोविड और विकास रेट तथा ताइवान को लेकर राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने जैसा कट्टर और अकड़ू रवैया अख्तियार किया है, उससे चीन का अपने आप बर्बादी का रास्ता बनता हुआ है। इनके बाद आए भारत, ब्राजील और दक्षिण अफ्रीका का। क्या कहा जाए, प्रधानमंत्री Narendra Modi, राष्ट्रपति बोल्सोनारो और राष्ट्रपति रामफोसा पर जितना बताया जाए वह कम होगा, आप खुद ही समझिए। इसलिए आने वाले सालों में देशों की आर्थिकियों, मंदी, बेरोजगारी, लड़ाई और देशों की सेहत तथा उनके बिखरने बिगड़ने में वह कुछ होना है जिसकी हम और आप कल्पना ही कर सकते हैं। अगली गपशप है दक्षिण एशियाई नेताओं का कल्ट और संकट। हाँ, दक्षिण एशिया के देशों में भी राहु काल बना हुआ है। ध्यान रहे, ज़्यादातर आज़ाद देशों ने लोकतंत्र से शुरुआत की थी, परंतु अनेक देशों में ज़्यादा समय तक लोकतंत्र की रोशनी कायम नहीं रह सकी। कई देशों में लोकतांत्रिक तानाशाही देखने को मिली तो कई देशों में सैनिक तानाशाही बनी। कई देशों में धार्मिक कट्टरता की वजह से अराजकता के हालात बने। अब दक्षिण एशिया के ज़्यादातर देशों में शासन कर रहे नेताओं का अपना कल्ट बना है। वे लोकतंत्र के मान्य सिद्धांतों से ऊपर हैं। उनकी लोकप्रियता ने उनको जिद्दी और कट्टर बनाया। उनके नाम पर ध्रुवीकरण है। उन्होंने अपनी जिद में फैसले किए और उनकी वजह से देशों को बड़े संकट का सामना करना पड़ा। एक मिसाल और सबसे बड़ा उदाहरण भारत है। पिछले आठ साल से भारत के छप्पन इंची छाती के वाले Narendra Modi का ऐसा कल्ट बना है जैसा किसी और नेता का पहले कभी नहीं बना। आज़ादी के बाद नेहरू सहज भाव से सबसे लोकप्रिय नेता थे। किसी और की छवि बिगाड़कर या अपना प्रचार करके उन्होंने कल्ट नहीं बनाया था। भारत में प्रचार के दम पर केवल मोदी का कल्ट बना है। वे अपने इल्हाम में फैसले कर रहे हैं और प्रचार के दम पर हर फैसले को सही ठहरा रहे हैं। नोटबंदी से लेकर हड़बड़ी में जीएसटी लागू करने और अभी चीन की विस्तारवादी नीतियों पर चुप्पी भारत के लिए आत्मघाती साबित हो रही है। उनकी माचो मैन की छवि बनाई गई है। प्रचार किया जाता है कि उन्होंने पाकिस्तान और चीन की बोलती बंद करा दी है। महँगाई बढ़ती है तो सोशल मीडिया में प्रचार होता है कि शेर पाला है तो उसका खर्चा उठाना होगा। उनकी छाती छप्पन इंच की है, वे माचो मैन है, वे शेर है। उनकी पार्टी के बड़े नेता बताते हैं कि दुनिया में कोई भी फैसला मोदी जी से पूछे बगैर नहीं होता है। उनके नेता बताते हैं कि मोदी जी ने भारतीयों को यूक्रेन से निकालने के लिए युद्ध रुकवा दिया था। सोचें, इस विशाल कल्ट के निर्माण का भारत को क्या फायदा हुआ। आज महँगाई और बेरोजगारी चरम पर है। 80 करोड़ लोग पाँच किलो अनाज पर पल रहे हैं। भारत की सीमा पर चीन की घेरेबंदी है और सारी दुनिया सैटेलाइट की तस्वीरों के जरिए कह रही है, लेकिन हमारा शेर कहता है कि न कोई घुसा है और न कोई घुस आया है।
लोग अपने शेर की बात मान रहे हैं। ऐसा ही एक शेर श्रीलंका में आया था, जिसने ऐसी धार्मिक और नस्ली नफरत फैलाई और हिंदू व तमिलों का ऐसा कत्ले आम किया कि वह बहुसंख्यक सिंहली बौद्ध आबादी में सुपर हीरो बने, लेकिन उसने श्रीलंका की अर्थव्यवस्था का भट्टा बैठा दिया। महिंद्रा राजपक्षे और उनके भाई गोटाबाया राजपक्षे ने अपनी शेर नेता की छवि में श्रीलंका की हालात खराब कर दी। बाद में जन विद्रोह हुआ तो दोनों को भागना पड़ा। इसके बावजूद वे प्रॉक्सी के जरिए श्रीलंका में शासन कर रहे हैं। लोगों का गुस्सा ठंडा पड़ने और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष से कर्ज की मंजूरी होने के बाद गोटबाया के श्रीलंका में लौटने की खबर है। हकीकत है कि हिंदू तमिलों के कत्लेआम ने श्रीलंका को अछूत बनाया है तो खराब आर्थिक नीतियों ने देश को कंगाल किया। ऐसे ही पाकिस्तान में इमरान खान प्रधानमंत्री बने थे तो देश के लोगों ने उनसे बड़ी उम्मीदें बांधी थी। वे ब्रिटेन में पढ़े लिखे थे और उन्होंने दुनिया देखी हुई थी, लेकिन उनसे देश का क्या मिला? पाकिस्तान पहले से भी ज़्यादा कंगाल हुआ है। पाकिस्तान के लोगों को न शांति और सुकून नसीब हुआ और न आर्थिक सुरक्षा हासिल हुई। इमरान खान ने ऐसे चौराहे पर देश को छोड़ा है जहां से संभालना किसी भी नेता के बस में नहीं है। इमरान अपनी फितरत और अपनी जिद में काम करते रहे। उन्होंने पाकिस्तान के चीन और अमेरिका दोनों के लिए अछूत बना दिया तो बगल के अफगानिस्तान में तालिबान राज के साथ भी उनका टकराव बढ़ा है। वे विदेश और आर्थिक नीति दोनों में विफल रहे। दक्षिण एशिया के सबसे अशांत देशों में से एक अफगानिस्तान में वापस तालिबान का राज बन गया और वहां मध्यकालीन सारी व्यवस्थाएं लौट आई है। महिलाओं का घरों से निकलना बंद है और स्कूल कॉलेजों की पढ़ाई मदरसों के तर्ज पर होने लगी है। वहां धर्म का राज है, अफीम की खेती है और चारों तरफ गोली बारूद है। लंबी लड़ाई और अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के प्रयासों से म्यांमार में लोकतंत्र बहाल हुआ था, लेकिन अब वहां भी सैनिक तानाशाही बहाल है। शांति के लिए नोबेल पुरस्कार जीतने वाली आंग सान सू की जेल में नजरबंदी है और हर दिन नए मुकदमे में उनको सजा सुनाई जा रही है। अब वहां लोकतंत्र की संभावना स्थायी रूप से समाप्त है। उस नाते ले देकर केवल बांग्लादेश एक ऐसा देश है जहाँ थोड़ी बहुत आर्थिक व सामाजिक स्थिरता दिख रही है, लेकिन नेतृत्व वहाँ भी कल्ट का है। शेख हसीना ने अपने सारे विरोधियों को निपटाया हुआ है। पूर्व प्रधानमंत्री खालिदा जिया खुद अनेक मुकदमे झेल रही है और बीमार है। उनके परिवार के सदस्य देश छोड़कर भागे हुए हैं। कट्टरपंथियों के काबू में करने के नाम पर कई लोगों को फांसी पर चढ़ाया गया है। हसीना आर्थिक मोर्चे पर ठीक-ठाक काम कर रही है, लेकिन वे व्यवहार में लोकतांत्रिक नेता नहीं है, बल्कि वे एक तरह की लोकतांत्रिक तानाशाही चला रही है, जहाँ विपक्ष का कोई मतलब नहीं है। सोचें, लगभग पूरे दक्षिण एशिया में ऐसे नेताओं का वर्चस्व है या दबदबा है, ऐसी शासन व्यवस्था है जो अनुदारवादी और कट्टर है। नेताओं का कल्ट है और उस नाम पर हर काम को जायज ठहराया जा रहा है। गपशप का अगला पार्ट है शी जिनपिंग से पूरे एशिया में खतरा। सचमुच चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग पूरे एशिया के लिए खतरा बन रहे हैं। उनकी अनुदारवादी और सैन्य ताकत के दम पर भौगोलिक विस्तार करने की नीतियों ने पूरे एशिया को संकट में डाला है। अगले दो महीने में चीन में चुनाव होने वाले हैं, जिसमें शी जिनपिंग एक बार फिर नेता चुने जाएँगे। चीन की कम्युनिस्ट पार्टी में शी की नीतियों पर सवाल उठाने वाले जो थोड़े से लोग बचे हैं, वे सारे लोग इस बार चुनाव में रिटायर कर दिए जाएँगे। उसके बाद एक तरह से पूरी पार्टी और समूचे सिस्टम पर उनका एक छत्र राज होगा। उन्होंने अमेरिका को हटाकर चीन को दुनिया की नंबर एक महाशक्ति बनाने का ख्वाब देखा है और इसे पूरा करने का वे जो भी प्रयास करेंगे उससे खतरा तो पूरी दुनिया के लिए पैदा होना है, लेकिन उसका सबसे ज़्यादा बुरा असर एशिया के देश भुगतेंगे। शी जिनपिंग ने ताइवान के प्रति अपनी नीति की वजह से परमाणु युद्ध की स्थिति पैदा कर दी है। पहली बार ऐसा हुआ है कि अमेरिका ने परमाणु हथियारों से लैस अपने दो युद्धपोत ताइवान स्ट्रेट में उतारे हैं। इसके बाद चीन बैकफुट पर आया है, उसका सुर बदला, लेकिन वह ताइवान की घेराबंदी खत्म नहीं कर रहा है और न ताइवान के आसपास चल रहा है सैन्य अभ्यास को समाप्त कर रहा है। वह दक्षिण चीन सागर में कृत्रिम द्वीप बनाकर उस पर सैन्य ठिकाने बना रहा है। उसने समूचे दक्षिण चीन सागर को का पूरी तरह से लगभग सैनिकीकरण कर दिया है। यही काम वह हिंद महासागर में भी कर रहा था। तभी अमेरिका ने धमकाने के अंदाज में कहा है कि हिंद महासागर सबके लिए खुला होना चाहिए। अमेरिका की सीधी चेतावनी के बावजूद शी जिनपिंग इस जिद पर अड़े हैं कि ताइवान पर कब्जा उसे करना है, क्योंकि वह चीन का हिस्सा रहा। दूसरी तरफ ताइवान भी अपनी संप्रभुता की रक्षा के लिए तैयार है। चीन ने जमीनी सीमा पर भारत की घेराबंदी के लिए श्रीलंका और पाकिस्तान जैसे देशों को अपनी आर्थिक कॉलोनी बना दिया। उसने दोनों को कर्ज के जाल में ऐसा फंसाया है कि दोनों देशों के लिए उसकी बात काट सकना संभव नहीं है। श्रीलंका में हाल में देखने को मिला है कि भारत के विरोध के बावजूद चीन का जासूसी जहाज एक हफ्ते के लिए कोलंबो के हम्बनटोटा बंदरगाह पर खड़ा रहा। भारत को चिंता है कि यह जासूसी जहाज भारत के परमाणु संयंत्रों और रणनीतिक ठिकानों पर नजर रखने तथा उनके बारे में सूचना जुटाने के लिए श्रीलंका के बंदरगाह पर खड़ा रहा। श्रीलंका ने भारत के दबाव में पहले चीन को मना किया था, लेकिन अंत में उसको चीन के सामने घुटने टेकने पड़े। वह भारत की घेराबंदी के लिए लद्दाख में पेंगोंग झील के आसपास बड़े निर्माण कर रहा है और बड़ी सैनिक तैयारियां कर रहा है, तो उधर सिक्किम में डोकलाम के आसपास भी सड़क और पुल बना रहा है। वह अरुणाचल प्रदेश पर अपना दावा कर रहा है। उसने भूटान, म्यांमार और नेपाल जैसे भारत के पड़ोसी देशों को पूरी तरह से अपने पर निर्भर बना दिया है और उनका नियंत्रण परोक्ष तौर पर अपने हाथ में ले रहा है। चीन ने पूरे एशिया और एशिया प्रशांत की सुरक्षा को खतरे में डाला है। यदि ताइवान के साथ युद्ध की स्थिति बनती है या भारत के साथ चिंगारी भड़कती है तो उसके नतीजे बहुत भयावह होंगे। यदि चीन को लग रहा है कि रूस यूक्रेन के युद्ध की तरह चीन व ताइवान युद्ध होगा तो ऐसा नहीं होगा। ताइवान की रणनीतिक स्थिति यूक्रेन जैसी नहीं है। अमेरिका हर हाल में ताइवान की रक्षा के लिए उतरेगा। फिर मुक्त और शांत एशिया प्रशांत क्षेत्र के लिए बने चार देशों के समूह क्वाड को भी उसमें उतरना होगा। अमेरिका के अलावा भारत, जापान और ऑस्ट्रेलिया भी इसमें शामिल होंगे। फिर जो होगा उसकी कल्पना बहुत भयावह है। बस अब यही गपशप का कॉलम समाप्त करता हूँ। धन्यवाद। सब्सक्राइबर बटन को ज़रूर दबाएं, वहाँ जो घंटी है उसे भी दबाएं, ताकि नया एपिसोड अपलोड होते ही आपको सूचना मिले।